हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको जल्दी से मिल सके। दोस्तों, आज हम बात करेंगे AMIKACIN INJECTION के बारे में। अमिकासिन सल्फेट एक डॉक्टर के पर्चे पर मिलने वाली दवा है। यह दवाई इंजेक्शन में मिलती है। इसको आईएम और आईवी दोनों प्रकार हम कर सकते हैं। इसके प्राइस के बारे में बात करें तो यह मार्केट में 80 से 100 रुपये के बीच में मिलती है। इसके उपयोग के बारे में बात करें तो विशेष रूप से यह यूरिन इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा अमिकासिन का उपयोग कुछ दूसरी समस्या दूसरी समस्याओं के लिए भी किया जाता है। इसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। इसमें पेशेंट की पिछली स्वास्थ्य के अनुसार इसका मुख्य खुराक दिया जाता है। इसकी सही मात्रा इस प्रकार भी निर्भर करता है कि मरीज की मुख्य समस्या क्या है और उसे किस तरीके से दवा दी जा रही है। प्रेग्नेंट महिलाओं में इसके क्या लक्षण हैं? प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए अमिकासिन का प्रभाव गंभीर है। जो बच्चों को दूध पिलाती हैं उन पर उसका प्रभाव बहुत ही अज्ञात अज्ञात होता है। अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो अमिकासिन के साइड इफ़ेक्ट लंबे समय तक नहीं रहते और एक बार इलाज पूरा हो जाने के बाद में अपने आप ही ख़त्म हो जाते हैं। अगर इसका साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा बिगड़ जाता है या ठीक नहीं होता तो अपने सीनियर डॉक्टर से तुरंत बात करें। जिस पेशेंट की किडनी पूरी तरह से ख़त्म होती है या बहुत ज़्यादा इन्फेक्टेड होती है, उस पेशेंट को भी हम यह इंजेक्शन नहीं दे सकते। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।